पुंछ में युवा कांग्रेस ने सदस्यता मुहिम शुरू कर दी है, जो 26 फरवरी तक चलेगी। इस मुतालिक जम्मू कश्मीर यूथ कांग्रेस इंचार्ज अमनदीप सिंह ने नौजवानों को इस सदस्यता मुहिम में हिस्सा लेने की अपील की है।
जोनल रिटर्निंग ऑफिसर मेरी ड्यूटी लगी है। मेरे पास पाँच ज़िले हैं, जिसमें जम्मू, सांबा, कठुआ, रजौरी और पुंछ। इन पांचों ज़िलों में मेरी चुनाव करवाने की ज़िम्मेदारी मुझे मिली है। इसमें जो मेंबरशिप हमारी लॉन्च हुई है, वो चौदह फरवरी से शुरू हुई है और 16 से 22 तारीख तक हमारा इसमें नॉमिनेशन होगा, जिसमें 18 से 35 साल का कोई भी युवा इसमें अपना भाग ले सकता है। किसी को अगर उसके ऊपर ऑब्जेक्शन है, वो 16 से 23 तारीख तक उसको ऑब्जेक्शन लगा सकता है। 24 और 25 को हमारी स्क्रूटनिंग होगी और 26 तारीख को हमारा नॉमिनेशन फाइनलाइज हो जाएगा और उसी के क्रम में 5 मार्च से हमारी मेंबरशिप चालू हो जाएगी और वो 4 अप्रैल तक चलेगी। इसमें कोई भी 18 से 35 साल का युवा इसमें भाग ले सकता है और अपना जो चुनावी मकसद है वो चाहे प्रदेश का लड़ना चाहता हो, ज़िले का लड़ना चाहता हो, विधानसभा का लड़ना चाहता हो, उसको लेकर वो चुनाव लड़ सकता है। राहुल गांधी जी की एक सोच थी कि कोई भी आम परिवार का लड़का चुनाव लड़े, आम परिवार का लड़का भी राजनीति में आए, तो उसके लिए जो मैं कहना चाहूँगा कि सबसे बढ़िया प्लेटफार्म जो कांग्रेस पार्टी ने दिया है कि कोई भी आकर चुनाव लड़कर अपनी जो राजनीतिक भागीदारी है उसके अंदर अपना कदम रख सकता है।
कल यानी 18 फरवरी को शब मिराज मनाई जाएगी। इसी ज़िम्न में पुंछ में उलेमा इकराम ने लोगों को शब मिराज की मुबारकबाद पेश की। साथ ही अपने अपने इलाकों की मस्जिदों में दुआओं का एहतमाम करने और इस्लाम के पैगाम को सुनने और उस पर अमल करने की अपील की।
पहले तो अल्लाह का शुक्र है कि जिसने हमें ये महीना, ये लम्हात, ये अय्याम, ये रातें अता की हैं कि किसी न किसी बहाने से अल्लाह के बंदे अल्लाह को याद कर लेते हैं। जैसे कि अक्सर लोग जानते ही हैं कि ये माह रजब मुरज्जब है। इसकी छब्बीस तारीख़ और सत्ताईसवीं शब को रसूल रहमत नबी नाज़नीन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेराज कराई और इसके बड़े फ़ज़ाइल हैं। इसमें मुख्तसर ये कि सूरा बनी इसराइल को पढ़ा जाए और सूरा नज्म को पढ़ा जाए, उसके अंदर पूरी तफसील है प्यारे आका की मेराज कैसी थी, जिसमें ज़मीनी मेराज का ज़िक्र भी है और आसमानी मेराज का भी ज़िक्र भी है, तफसील इसमें है। तो जो पैगाम है, गुजारिश है तमाम आवाम से कि आप मसाजिद में हाजिर रहें। उलमा किराम से गुजारिश है कि आपने अपनी मसाजिद के अंदर जितना भी मुमकिन टाइम हो, मगरिब बाद, इशा बाद, दो घंटे, तीन घंटे, जितना भी टाइम मिल सके, आप जो है आवाम को अपने मोहल्ले से, इलाका जात से, गाँव से इकट्ठा करें। और ये मेराज शरीफ का जो फ़लसफ़ा है, वो कुरान हदीस के हवाले से जो है वो अवाम को समझाया जाए। इसमें बुनियादी चीज़ यही है कि आज ही की शब यानी कि शब मेराज को रब्बुल इज़्ज़त ने जो है उम्मत मुस्लिमा पर पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ना फ़र्ज़ करा दी थी। तो हम पैगाम देते हैं कि हम नमाज़ की अहमियत को भी समझें, मसाजिद की आबादकारी का सिलसिला भी है। अगर देखा जाए कि जो पुरआशोब दौर है इस वक्त, जो हर इंसान परेशान, बूढ़ा हो, बच्चा हो, अमीर हो, गरीब हो, किसी भी मज़हब वाला हो, यानी गुनागूं पर परेशानियों के अंदर मुब्तला है। तो बिलखुसूस नौजवान जो है दीन से हटे हुए हैं, नशे में, बुराइयों में, माँ बाप की नाफरमानी में, रात कहीं गुजरती है, सोशल मीडिया पर बुराइयों का एक यानी कि बहुत बड़ा ना थमने वाला सैलाब चल रहा है। इन तमाम का सद्देबाब इसकी रोकथाम के लिए बहुत ये अहमियत की हामिल है। ये रातें शब मेराज हो, शब बारात हो, शब कद्र हो, रमज़ान शरीफ की बाकी रातें हों, तो हमारी गुजारिश है नौजवानों से कि आप जो है मसाजिद के अंदर हाजिर रहें, उलमा से रिश्ता मजबूत करें। इन रातों को आप जो है बाकी मसरूफियात को छोड़ दें। जिस दुनिया के कमाने के लिए हम रात में, दिन में, सुबह शाम, सर्दी गर्मी में बड़ी मेहनत करते हैं, हासिल क्या होता है ये हमारे सामने है। आ, हम तो गुजारिश करेंगे दुनिया की कामयाबी और आखिरत की कामयाबी अगर चाहते हैं, हमारे मसाजिद मसाजिद के आइम्मा और मदारिस के जो ज़िम्मेदार, उनका यही पैगाम है, आप दीन के रास्ते पर पलट आएँ और तेज़ी के साथ जो है दीन से जुड़ें और दीन को सीखें। इनके लिए यही जो अय्याम, यही रातें, यही लम्हात, यही महीने हमें मिलते हैं।
Deputy commissioner Kulgam doctor Bilal Mohiuddin Bhat ने सूफ़ी संत हज़रत सैयद नूर शाह साहब वली बगदादी के चल रहे सालाना उर्स के इंतज़ाम का जायज़ा लेने के लिए कुंड घाटी का दौरा किया। इस मौके पर डीसी ने मुतालिक अफसरान को सभी ज़रूरी इंतजामात की फराहमी यकीनी बनाने पर जोर दिया ताकि अकीदतमंदों को किसी भी तरह की परेशानी ना हो। इस दौरान उन्होंने औकाफ कमेटी के सदस्यों से भी बातचीत की। कश्मीर में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच सदियों पुराना भाईचारा अभी भी जिंदा है और ग़ुलाम मोहम्मद शेख जैसे लोग इसकी मिसाल पेश करते हैं। ग़ुलाम शेख मोहम्मद पिछले तीस सालों से एक मशहूर शिव मंदिर में एक पुजारी के फ़राइज़ को अंजाम दे रहे हैं। कुरान की आयतों और गीता के श्लोकों को उसी प्रवाह और भक्ति के साथ हर दिन साझा कर वो सेक्युलरिज्म और फ़िरका वाराना हम आहंगी की मुनफरिद मिसाल पेश करते हैं। हर दिन शेख पुजारी के सभी फ़राइज़ को अंजाम देते हैं, जिसमें आरती करना और भक्तों के बीच प्रसाद बांटना शामिल है। हालांकि मुसलमान होने के नाते वो रोज़ाना नमाज अदा करना कभी नहीं भूलते। दरअसल शेख के वालिद ग़ुलाम रसूल शेख मंदिर के चौकीदार थे और उन्होंने लगभग 40 सालों तक अपनी खदमात दी। दहशतगर्दी के चलते जब इस इलाके से कश्मीरी पंडित पलायन कर गए थे, तब शेख ने पुजारी के फ़राइज़ को अंजाम देना शुरू किया था, जो सिलसिला अब तक जारी है।